डेट है आज 20 जनवरी 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। उससे पहले एथिक्स या एसए में ये एग्जाम्पल देख लो, आप यूज कर सकते हो। विशाल सिंह उड़ीसा की मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट के ये डीएम है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या कलेक्टर। इन्होंने क्या काम किया है? इन्होंने देखो छह विलेजेस में, छह गांवों में माइक्रो इरिगेशन के प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट किए हैं, लागू किए हैं यहाँ उड़ीसा की मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में, जिसकी वजह से 300 फार्मर्स को फायदा हुआ है। यानी कि वो अब सेकंड क्रॉप उगा सकते हैं साल में, क्योंकि यहाँ पे वो एक साल में एक ही फसल उगाया करते थे खेत में, अब वो सेकंड क्रॉप भी उगा सकते हैं, जिनकी वजह से, इस मेथड की वजह से 60% तक उनकी जो हाउस होल्ड इनकम है, उनकी आय है, आमदनी इंक्रीज हो जाएगी किसानों की। माइक्रो इरिगेशन प्रोजेक्ट क्या होते हैं ये तो आपको पता ही होगा। इरिगेशन का मतलब सिंचाई, किसान फसलों में पानी देता है, खेत में पानी लगाता है, उसी को बोलते हैं इरिगेशन। फ्लड इरिगेशन क्या होता है? फ्लड इरिगेशन होता है जैसे मान लो ये खेत है, फील्ड है ये, यहाँ पे ट्यूबवेल से या फिर नहर से, कैनाल से पानी छोड़ दिया पूरे में और बाढ़ की तरह पूरे खेत में पानी भर गया, इसे बोलते हैं फ्लड इरिगेशन। ये नॉर्मली हमारे इंडिया में सब जगह यही मेथड यूज होता है। लेकिन माइक्रो इरिगेशन में आते हैं जैसे स्प्रिंकलर इरिगेशन। स्प्रिंकलर क्या होता है? फुहारे जो लगा देते हैं ना खेत में, पाइप लगा के फुहारे, ऊपर से बारिश की तरह पानी निकलता है इनसे, इनसे पानी की बचत होती है इन मेथड से। या फिर ड्रिप इरिगेशन भी माइक्रो इरिगेशन में आता है। ड्रिप इरिगेशन का मतलब है पाइप लगा देते हैं डायरेक्टली, जो जड़ होती है पेड़ की, पौधों की, जड़ में पानी जाता है रूट में, तो ड्रिप या स्प्रिंकलर ये आते हैं माइक्रो इरिगेशन में। ऐसे मेथड यहाँ पे इंस्टॉल किए, इंप्लीमेंट किए, लागू किए, जिनकी वजह से लोगों को फायदा होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है चंचल राणा, ये उड़ीसा की बालंगीर डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, कलेक्टर हैं चंचल राणा। ये इमेज में देख सकते हो आप, ये हैं। इन्होंने क्या काम किया है? इन्होंने जेंडर एंड इंक्लूजन को इम्प्लीमेंट किया है। जेंडर और इंक्लूजन का मतलब ये है, देखो आप सबको पता है जेंडर के आधार पे, लिंग के आधार पे हमारे कंट्री में भेदभाव होता है। वैसे तो बहुत सारे बेस हैं, बहुत सारे आधार हैं जिनके बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव देखने को मिलता है लोगों को, लेकिन जेंडर में उसमें एक कारण है, लड़का लड़की के आधार पे, या फिर कोई मान लो थर्ड जेंडर है उसके आधार पे। तो इसमें क्या किया है, इसमें क्या है कि एक स्वीकृति स्कीम थी, इसको इम्प्लीमेंट किया है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है ना, ट्रांसजेंडर, ट्रांसजेंडर मतलब कोई लड़का पैदा हुआ है मेल, उसने अपना जेंडर चेंज करा लिया, फीमेल बन गया, या कोई लड़की पैदा हुई थी उसने अपना जेंडर चेंज करा लिया, वो लड़का बन गया, लड़की से लड़का। ऐसा संभव है साइंस के वजह से, आपको पता ही होगा। और ट्रांसजेंडर ये वर्ड है, हिजड़ों के लिए भी यूज करते हैं नॉर्मली।
तो ऐसी कम्युनिटी के अगेंस्ट आप सबको पता भेदभाव होता है। तो इनके लिए लाइवलीहुड उपलब्ध कराई, रोजगार के अवसर पैदा किए ताकि इनके लिए सोशल सिक्योरिटी हो, सामाजिक सुरक्षा हो। इस तरह से इन्होंने जेंडर एंड इंक्लूजन को इम्प्लीमेंट किया। तो ये example dedication to public service के लिए आप यूज कर सकते हो, दोनों में से कोई भी। आते अपने फर्स्ट टॉपिक पे। फर्स्ट टॉपिक है सेज वार्बलर। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है सिर्फ। केरल में अभी देखो कुछ ऑर्थी ऑर्निथोलॉजिस्ट है, ऑर्निथोलॉजिस्ट उन्हें बोलते हैं जो बर्ड के बारे में अध्ययन करते रहते हैं, पक्षियों के बारे में अध्ययन करते रहते हैं। इन्होंने एक माइग्रेटरी बर्ड को यहाँ पे स्पॉट किया। स्पॉट का मतलब ढूंढा, देखा। माइग्रेटरी बर्ड आप जानते हो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे घूमते रहते हैं, ऐसे पक्षियों को बोलते हैं माइग्रेटरी बर्ड। इसका नाम है सेज वार्बलर। ये इमेज में आप देख सकते हो, ये चिड़िया सी दिखाई दे रही है आपको, ये है सेज वार्बलर। इसकी क्या खासियत बात है? खासियत बात यह है देखो इसकी कि ये जो वेटलैंड टाइप के भूमि होती है वहां पे पाई जाती है। वेटलैंड का मतलब आर्द्र भूमि, ऐसी भूमि जहां पे सालों साल पानी भरा रहता हो या परमानेंटली या सीजनली किसी साल के किसी एक महीने में या कुछ दिन पानी भरा रहता हो, ऐसी भूमि को बोलते हैं वेटलैंड या फिर रीड बेड। रीड बेड भी देखो वेटलैंड का ही टाइप है, आर्द्र भूमि का ही एक प्रकार है, टाइप है। लेकिन क्या फ़र्क है रीड बेड और वेटलैंड में? देखो रीड बेड ऐसे होते हैं, ये मार्सेज भी रीड, ये वेटलैंड, ये मार्सेज आपको पता है दलदल होता है। ये जैसे मान लो पानी भरा हुआ है, यहाँ पे दलदल है, जैसे आप पाम डालोगे यहाँ पे चलोगे घुस जाओगे अंदर, निकलना भारी हो जाएगा। इसमें एक छोटी छोटी घास उगी रहती है, ये है मार्सेज। और रीड बेड क्या होता है, ये भी पानी होता है, पानी में घास वगैरह उगी रहती है, लेकिन ये दलदल नहीं होता। यहाँ पे कुछ फसलें भी उगाई जा सकती हैं। पानी है, ये बीच में मान लो कोई भूमि है, यहाँ पे घास वास उग रही है, लेकिन पानी के ऊपर ही है ये, इसे बोलते हैं रीड बेड। तो ये फ़र्क है इनमें। तो इस तरह के जो इकोसिस्टम है यहाँ पे ये बर्ड पाया जाता, पक्षी पाया जाता है। जो मेल पक्षी है ना ये, ये देखो बहुत सारी आवाज़ें निकालता है और गाने गाता है, गाता है कुछ, लेकिन एक बार जो ये सॉन्ग गाता है ना उसे जीवन में दोबारा नहीं गाता। ये इसकी खासियत बात है, अलग-अलग सॉन्ग गाता है हर बार जो मेल होता है। और ये इंसेक्टिवोरस है। इंसेक्टिवोरस का मतलब है ये कीट खाता है, छोटे-छोटे कीड़े होते हैं ना उनको खाता है ये। कंजर्वेशन स्टेटस क्या है इसका? आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसमें लीस्ट कंसर्न का इसका स्टेटस है। देखो ये बहुत बार पूछती है UPSC Prelims में, आजकल दो तीन सालों से वैसे ट्रेंड चेंज होता जा रहा है, इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछ रही, लेकिन ऐसा नहीं है कि आगे नहीं पूछ सकती, क्योंकि यूपीएससी तीन चार साल पहले जो पैटर्न पूछा फिर दोबारा से वही करने लगती है। तो मैंने एक सजेशन और देता हूँ आपको, थोड़ी देर के लिए आप एक मिनट के लिए लेक्चर सुन लो।
देखो इस साल अगर आप दे रहे हो प्रीलिम या किसी साल दे रहे हो आप, उससे पहले देखो आप कम से कम लास्ट टेन टू फिफ्टीन ईयर के प्रीलिम्स के क्वेश्चन पेपर ढंग से एनालिसिस करो, क्योंकि इन्हीं से आप ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन देख सकते हो, वही टॉपिक उनसे ही रिलेटेड दोबारा से रिपीट होते हैं। तो आप ज़रूर देखना, एनालिसिस करना, उनके ऑप्शन, चारों ऑप्शन, चारों ऑप्शन के बारे में हर एक छोटी से छोटी डिटेल। उसके लिए आप एक बुक भी ले सकते हो, बुक आती है बहुत सारी पब्लिकेशन की, मैग्रा हिल है, आपकी अरिहंत है, कोई सी भी ले सकते हो आप। 1995 से क्वेश्चन आते हैं प्रीलिम्स के, कोई भी बुक ले सकते हो आप, जो भी आपको अच्छी लगे। तो वहाँ पे एनालिसिस दी हुई है, वो बुक में ढंग से आप कम से कम तीन से चार बार उसे रिवाइज करो। एकदम आपको पता होना चाहिए कि ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है, ये टॉपिक है, ये टॉपिक मुझे अच्छे से करना है, तो वो आपको पता होना चाहिए। दूसरा आपको एनसीईआरटी तो वो तो करनी है भाई साहब, एनसीईआरटी तो करोगे ही करोगे। तीसरा ये करंट अफेयर, इसके अलावा ना आपको न्यूज़पेपर पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, ये क्लास देख लोगे, ये एनसीईआरटी और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर, प्रीलिम्स के लिए हो या मेंस के लिए हो, सब के लिए, या इंटरव्यू के लिए हो, हर चीज़ के लिए आपको ये सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं पढ़ना आपको। कुछ एक ये कर सकते हो कि आप कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हैं, जैसे लक्ष्मीकांत सभी पढ़ते हैं, आप सबको पता है, पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम सभी पढ़ते हो आप, किसके लिए, हिस्ट्री के लिए, ये कुछ आप देख सकते हो। और बाकी के लिए आपको ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इन्वायरमेंट सारा करंट अफेयर से कवर हो जाता है इन्वायरमेंट, उसके लिए ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। शंकर आई की बुक आती है, वो कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतनी मोटी बुक, सारा कुछ जो न्यूज में होता है एक साल का वो ही आता है प्रीलिम्स में भी। और मेंस के लिए तो एडिटोरियल का पार्ट ही बहुत होता है, उससे ज़्यादा कुछ भी आपको नहीं करना है। अगर ज़्यादा करना है पीएचडी करते रहो भाई साहब, लग जाएंगे और मेरे तरफ फिर पढ़ाना पड़ेगा, ऐसी यूट्यूब पे टाइम वेस्ट करना पड़ेगा। आते हैं अपने लेक्चर पे। अच्छा, आईयूसीएन तो आप जानते हो क्या होता है, International Union for Conservation of Nature, international organisation है ये। इसमें गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन भी और नॉन गवर्नमेंटल एनजीओ, गैर सरकारी संस्था, दोनों पार्टिसिपेट करती हैं। नेचर को कंजर्व करने के लिए काम करती है, प्रकृति को कंजर्व करने के लिए। इसने रेड लिस्ट एक तैयार की थी लगभग 1964 में, और 1948 में बनाई गई थी ये संस्था, और स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और देखो पूरा डिटेल में अगर आपको जानना आईयूसीएन के बारे में स्पेशल लेक्चर बना हुआ है, इन्वायरमेंट की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो। जितने भी स्टेटिक क्वेश्चन आते हैं या स्टेटिक ऐसे टॉपिक है जो बार बार न्यूज में रहता है, यूपीएससी बहुत बार पूछता है, हर साल ही वो इंपॉर्टेंट है, उनके लिए अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप चैनल पे जाकर देख सकते हो सब अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो मैं उनके लिए अलग से लेक्चर बना देता हूँ, तो सबके लिए आपको मिल जाएगी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वहाँ पे देख सकते हो आप। नेक्स्ट टॉपिक है Yangtze finless porpoise, Chinese word है, इसकी प्रोनाउंसिएशन कुछ और भी हो सकती है। यंगजे फिनलेस पोर्पोइज, ये देख सकते हो आप, ये वेल की तरह का ये एक स्पीसीज है, पानी में पाया जाता है ये इस नदी में। यंगजे जो नदी है ये चाइना में है, यंगजे नदी। ये एशिया की सबसे लंबी नदी भी है। इसमें इसकी पॉपुलेशन अभी कम देखी गई। चाइना में ये डोंगटिंग लेक है, ये डोंगटिंग लेक में भी इसकी पॉपुलेशन पाई जाती है इस ये फिनलेस पोर्पोइज की। क्यों पॉपुलेशन इसकी कम हो रही है? क्योंकि यहाँ पे ना इलीगल सैंड माइनिंग होती है। सैंड माइनिंग क्या होती है? घर बनते हैं आपके घर में जो रेता या रेती यूज होता है ना कंस्ट्रक्शन के लिए, जैसे प्लास्टर करने के लिए, वो ही है सैंड। सैंड को यहीं से निकाला जाता है, लेक से, झील से या रिवर से, नदियों से या समुद्र से। तो ये इलीगली जब अवैध तरीके से निकाली जाती है, यहाँ पे जो इकोसिस्टम है उसको नुकसान होता है, इसकी वजह से इसकी पॉपुलेशन को नुकसान हो रहा है। तो यंगजे रिवर के बारे में याद रखना, सबसे लार्जेस्ट रिवर है एशिया की, उसमें इसकी पॉपुलेशन पाई जाती है। किसकी वजह से इसकी पॉपुलेशन कम हो रही है? सैंड माइनिंग जो इलीगल हो रही है, इसकी वजह से इसका हैबिटेट लॉस हो रहा है, जिसकी वजह से इसको नुकसान हो रहा है। कुछ और फैक्ट देख लेते हैं इस फिनलेस पोर्पोइज के बारे में। देखो ये फिनलेस पोर्पोइज है, अपनी स्माइल के लिए जानी जाती है, स्माइल करती रहती है, हंसती रहती है, और इसका दिमाग इतना तेज है जितना गोरिल्ला का होता है। गोरिल्ला जानते हो ना आप, देखा होगा, कुछ बंदर के टाइप का दिखता है, आदमी और बंदर का मिक्सचर थोड़ा। नहीं देखा है तो गूगल पे सर्च मारना, गोरिल्ला दिख जाएगा आपको। तो उसकी तरह इंटेलिजेंट होती है ये पोर्पोइज। और ये वेल्स जो होती है ना, वेल्स से थोड़ा स्मॉल होती है, उससे थोड़ी छोटी होती है, लेकिन एनवायरनमेंट की हेल्थ के लिए गुड इंडिकेटर होता है। जैसे पर्यावरण में कोई बदलाव होता है तो इसकी एक्टिविटी भी चेंज हो जाती है उसकी वजह से, तो पता लग जाता है कि हाँ भाई साहब कुछ चेंज होने वाला है। कंजर्वेशन स्टेटस क्या है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, यानी कि इसकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है, बहुत ही ज़्यादा इसको खतरा है, इसको बचाने की ज़रूरत है। नेक्स्ट टॉपिक है एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए। डायरेक्टरेट और directorate general of foreign trade है, इन्होंने अभी कुछ रूल सिंप्लीफाई किए इस स्कीम के लिए, इस वजह से ये स्कीम न्यूज में है। ये स्कीम है क्या, बस इतना जानना है। ये स्कीम ये है, जब भी कोई ट्रेडर है, कोई व्यापारी है, बाहर से कोई चीज़ इंपोर्ट करता है, और इसलिए इंपोर्ट करता है कि वो उसे with in the specified time, एक टाइम पीरियड के अंदर अंदर उसे एक्सपोर्ट करेगा कुछ प्रोसेस करके। मान लो कुछ प्लास्टिक मंगाया, कुछ इंक मंगाई और इनसे पेन बना लिया, पेन बना के फिर वो एक्सपोर्ट कर रहा है। याद रखना, डोमेस्टिक मार्केट में नहीं बेच रहा है, हमारे इंडिया में नहीं बेचेगा। कहाँ बेचेगा? हमारे इंडिया से बाहर, विदेश से बाहर। तो कोई चीज़ मंगाई, इंपोर्ट की, इनपुट और इनपुट से कुछ चीज़ बना के फाइनल प्रोडक्ट बना के वो एक्सपोर्ट किया विद इन द टाइम, तो इस पे गवर्नमेंट उससे इंपोर्ट ड्यूटी हटा देती है। इसी स्कीम को बोलते हैं authorisation scheme, advance authorisation scheme, यानी कि इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाई जाती। इंपोर्ट ड्यूटी का मतलब जब कोई हम ट्रेडर है, कोई आयात कर रहा है, कहीं से मंगा रहा है दूसरे देश से चीज़, तो उस पर टैक्स लगाती है गवर्नमेंट, वो है इंपोर्ट ड्यूटी। तो वो इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाई जाती उसकी इनपुट पे।
अगर वो उसे एक्सपोर्ट करेगा उस प्रोडक्ट को। तो यही है स्कीम, डोमेस्टिक मार्केट में उसको नहीं बेचेगा और एडवांस ऑथराइजेशन 12 मंथ के लिए वैलिड होती है। नेक्स्ट टॉपिक है annual status of education report, ASER report बोलते हैं शॉर्टकट में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसका डेटा, एजुकेशन से रिलेटेड हर एक जीएस पेपर वन हो या फिर टू हो, थ्री हो, फोर हो, हर एक पेपर में भाई साहब इसका एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आता ही आता है। एसए का पेपर हो, एजुकेशन से रिलेटेड आता ही आता है, कोई भी पेपर हो आपका, तो इसकी जो रिपोर्ट है, रिपोर्ट का जो डेटा है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आप लिख सकते हो, आपके मार्क्स इंक्रीज होंगे, दो तीन नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे। एसए के पेपर में यूज करोगे तो 10 से 15 20 मार्क्स भी एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको। तो ये डेटा आपको लिखना है, याद करना है। ये असर रिपोर्ट आई है 2022 में। देखो ये वैसे तो हर साल आती है रिपोर्ट, लेकिन पेंडेमिक चल रहा था, आप सबको पता है, कोरोना वायरस आ गया था, उसकी वजह से रिपोर्ट नहीं हो पाई। ये 2018 में हुई थी, उसके बाद ये अब रिपोर्ट आ रही है पेंडेमिक के बाद। तो असर रिपोर्ट में जैसा इसके नाम में education, annual status of education report, education के बारे में ये बताती है कि शिक्षा का स्तर क्या है हमारे इंडिया में, लेवल घटा या बढ़ा है, शिक्षा बढ़ी है या घटी है। इसने रिपोर्ट में बताया 6 से 14 साल के जो बच्चे हैं वो स्कूल में 98.4% तक स्टूडेंट अभी पढ़ रहे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा इनरोलमेंट हो गया है हमारे स्कूल्स में। बाकी के जो केवल कितने 1.6% बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, यानी कि उनका स्कूल में एडमिशन नहीं हुआ है। इनरोलमेंट की बात कर रहे हैं हम, इनरोलमेंट यानी कि उनका स्कूल में एडमिशन नहीं हुआ है, 1.6% बच्चे ही ऐसे हैं, बाकी सबका इनरोलमेंट हुआ है, यानी कि ज़्यादा बच्चे स्कूल में एडमिशन ले रहे हैं। क्या क्या है इस रिपोर्ट में देखो, एक तो ये सिटीजन लेड हाउस होल्ड सर्वे है, नागरिकों की सर्वे की जाती है इसमें, और घर घर जाके, स्कूल में नहीं जाते ये। कौन करती है इस रिपोर्ट को तैयार? एक एनजीओ है प्रथम, नाम है एनजीओ का, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, गैर सरकारी संस्था प्रथम, ये इसको पब्लिश करती है, ये सर्वे कराती है, ये ऑर्गेनाइजेशन है एनजीओ प्रथम नाम की। तो घर घर जाते हैं, बच्चों से पूछते हैं। इसमें दो कैटेगरी में ये देखा, 3 से 16 साल के बच्चों के लिए और 5 से 16 साल के बच्चों के लिए, नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये सर्वे की जाती है। 2005 से सर्वे की जा रही है, हर साल की जाती है, लेकिन कोरोना की वजह से बीच में रुक गई थी और अब 2022 में की जा रही है। इसमें ये देखा जो सर्वे की जाती है इसमें 3 से 16 साल के बच्चे हैं जो रूरल एरियाज में, रूरल डिस्ट्रिक्ट में, ग्रामीण क्षेत्रों में, उनकी सर्वे की गई। और ये स्कूल बेस्ड नहीं होती, याद रखना, हाउस होल्ड बेस्ड, यानी कि घर घर जाके इसमें बच्चों से पूछा जाता है, उनके माता पिता से पूछा जाता है कि आप बच्चों को पढ़ाते हो, नहीं पढ़ाते हो, कब एडमिशन कराया, नहीं कराया, कितने बच्चों को कराया, कितनों का नहीं कराया, ये सब सर्वे में किया जाता है। और उनसे पूछा भी जाता है कि उन्हें पढ़ना लिखना आता है कितना, पढ़वा के देखा जाता है उनसे कि अगर मान लो पाँचवीं क्लास में, तीसरी में, चौथी में, छठी में कितना वो पढ़ सकते हैं, पढ़ना जानते हैं, ऐसा तो नहीं है सिर्फ स्कूल जा रहे हैं और पढ़ना लिखना नहीं आता है, ये सब कुछ इसमें देखा जाता है। हाईलाइट और देख लेते हैं इसकी। 2022 की सर्वे में 616 डिस्ट्रिक्ट में 19,060 स्कूल के बच्चों को देखा गया सर्वे में लगभग सात लाख स्कूल के बच्चों को सर्वे किया गया है इसमें पेंडेमिक के बाद। इसमें देखा गया कि 2022 में जो है एनरोलमेंट इंक्रीज हुआ है, क्योंकि 2018 में ये था, 2018 में हुई थी लास्ट टाइम ही पेंडेमिक की वजह से 2019 में आ गया था ये कोरोना वायरस, नहीं कराई थी सर्वे, फिर 2020 में भी नहीं, 21 में भी नहीं, 22 में अब हो रही है, 22 में हुई मतलब 22 से होके अब ये 23 में डेटा आया है, तो 2023 में इसका डेटा आया। 2022 में एनरोलमेंट बढ़ गया 98.4 परसेंट तक। 2018 में कितना था? 97.2 परसेंट, यानी कि 97.2 परसेंट बच्चे इनरोल करा रहे थे, जो अब 98.4 हो गए। याद रखना डेटा। इसमें देखा गया कि इनमें से बच्चे जो जा रहे हैं स्कूल में वो अधिकतर गवर्नमेंट स्कूल में हैं, 72.9 परसेंट स्टूडेंट वो गवर्नमेंट स्कूल के हैं। और इनमें यह भी देखा गया कि कुछ लड़कियां हैं जो स्कूल नहीं जा पा रही हैं, उनमें तीन स्टेट सबसे ज़्यादा हैं। मध्य प्रदेश में 10 परसेंट से ज़्यादा लड़कियां हैं जो स्कूल नहीं जा पा रही, 17 परसेंट है मध्य प्रदेश में लड़कियां जो स्कूल नहीं जा रही, उत्तर प्रदेश में 15 परसेंट गर्ल स्कूल में नहीं जा रही, छत्तीसगढ़ में 11.2 परसेंट। नेशनली देखो चिल्ड्रन की जो बेसिक रीडिंग है 2012 के लेवल से थोड़ी घट गई है, यानी कि 2012 से पहले जो बच्चे जितना पढ़ पाते थे, जितने परसेंटेज ऑफ बच्चे, वो अब कम हो गए हैं, ऐसा देखा गया। क्यों? उसका कारण है कोविड नाइन्टीन की वजह से, क्योंकि स्कूल बंद थे, आप सबको पता है, तो बच्चों का जो रीडिंग लेवल है, एबिलिटी है, reading ability, basic reading ability, वो डिक्रीज हुई है, थोड़ी ड्रॉप हो गई है। गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट स्कूल्स हो, क्लास थ्री के जो स्टूडेंट्स हैं 2018 में 27.3 परसेंट ऐसे थे जो केवल रीड कर सकते थे, पढ़ सकते थे, लेकिन ये अब घट गए हैं। 20.5 परसेंट बच्चे ही केवल पढ़ सकते हैं, बाकी के बच्चे पढ़ ही नहीं पाते, क्लास थ्री के बच्चे इतने मतलब उनको पढ़ने की भी अभी एबिलिटी नहीं है, यानी कि घट गया, डिक्रीज हो गया 2018 के लेवल से भी। जो क्लास फाइव के स्टूडेंट हैं 2018 में 50.5 परसेंट बच्चे ये पढ़ सकते थे, कोई भी चीज़ इनको पढ़ने के लिए दी जाए पढ़ सकते थे, लेकिन अब 2022 में 42.8 परसेंट बच्चे ही पढ़ सकते हैं, बाकी को पढ़ना आता ही नहीं है। तो ये इस रिपोर्ट का डेटा है। नेक्स्ट टॉपिक है ग्रीन बैक। ग्रीन बैक एक टर्म है जो रिसेंटली यूज में थी, प्रीलिम्स के लिए सिर्फ इंपॉर्टेंट है। देखो डॉलर के लिए यूज की जाती है, यूएस डॉलर के लिए। अभी आपको पता है डॉलर के मुकाबले हमारा रुपया कमज़ोर होता जा रहा है, इसकी वजह से न्यूज में आया ये टर्म ग्रीन बैक। यही है डॉलर, देख सकते हो इसका बैक साइड, जैसा इसका नाम है ना बैक, ग्रीन बैक, तो इस डॉलर का जब जारी किया गया था यूएस के द्वारा, यूएस फेडरल बैंक के द्वारा, तो इसका जो बैक साइड है वो ग्रीन थी, इसी वजह से इसका नाम से पुकारते थे ग्रीन बैक। डॉलर ही है ये, उसकी यूएस की करेंसी है, जैसे हमारे इंडिया की रुपया करेंसी है, ऐसे डॉलर है यूएस की, लेकिन ये ग्रीन था इसका बैक, लेकिन अब ये नहीं होते प्रिंट। एक बार टाइम था जब ये प्रिंट किए गए थे नाइनटीन, नाइनटीन सेंचुरी में, लेकिन अब इनका प्रिंट, प्रिंट नहीं होता है। लेकिन अभी भी ये टर्म ग्रीन बैक यूज होती है यूएस पेपर डॉलर के लिए, यूएस पेपर डॉलर के लिए।
ये नाइनटीन सेंचुरी में यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट ने ये जारी किए थे first paper money green back, और यूएस गवर्नमेंट के हिसाब से ये लीगल टेंडर थे। लीगल टेंडर का मतलब मान्य थे, कोई भी इनकार नहीं कर सकता यूएस में अगर इस डॉलर को दिया जाए तो मान्य है। जैसे हमारे इंडिया में रुपया लीगल टेंडर है, दस रुपये का नोट हो चाहे हज़ार, हज़ार का तो अब है नहीं, दो हज़ार का हो, पाँच सौ का हो, कोई भी। और ग्रीन बैक क्यों बोलते हैं, ऊपर हमने डिस्कस किया क्योंकि इसका बैक साइड ग्रीन है इसलिए ग्रीन बोलते हैं इसे। और ये देखो अब मिंट नहीं किया जाता, यानी कि अब इसकी छपाई नहीं की जाती, उस टाइम पे नाइनटीन सेंचुरी में ही की जाती थी, लेकिन अभी भी ये ग्रीन डॉलर मान्य है और ये टर्म यूज की जाती है यूएस डॉलर के लिए। ग्रीन बैक ट्रेडिंग क्या होती है? ग्रीन बैक ट्रेडिंग ये होती है जब डॉलर में, यूएस डॉलर में अगर व्यापार हो रहा है, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में यूज हो रहा है डॉलर का, यूएस डॉलर का, तो हम उसे ग्रीन बैक ट्रेडिंग बोलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है भोपाल डिक्लेरेशन। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू और थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए। डिक्लेरेशन का मतलब घोषणा पत्र होता है, ये अभी जारी किया, इसकी कुछ हाईलाइट हैं वो हम डिस्कस करेंगे। जी ट्वेंटी आप सब लोग जानते हो, nineteen countries plus European Union, यानी कि ट्वेंटी कंट्री बोलते हैं वैसे शॉर्टकट में इन्हें। ट्वेंटी कंट्रीज का एक ग्रुप है जी ट्वेंटी। अभी इसकी प्रेसिडेंटशिप, अध्यक्षता इंडिया के पास है, इंडिया इसका प्रेसिडेंट है। इसी का एक ग्रुप है थिंक टैंक, मीटिंग होती है थिंक ट्वेंटी, थिंक ट्वेंटी की मीटिंग होती है, इसे यानी कि ट्वेंटी जो मेंबर है सब आते हैं मीटिंग में। ये दो दिन मीटिंग चली भोपाल में, इसी में कुछ डिक्लेरेशन जारी की, घोषणा पत्र जारी किया, यही अभी न्यूज में है, तो इसकी हाईलाइट डिक्लेयर करेंगे, डिक्लेयर हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या इसमें दिया गया है। इसमें कहा गया भोपाल डिक्लेरेशन में, एक तो याद रखना भोपाल डिक्लेरेशन किससे रिलेटेड है, जी ट्वेंटी से। जी ट्वेंटी का ग्रुप है थिंक ट्वेंटी, इसका इससे रिलेटेड है, इससे संबंध रखता है। और इसमें क्या क्या हाईलाइट है, इसमें कहा गया कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट पे फोकस किया जाएगा। इंक्लूसिव डेवलपमेंट समावेशी विकास, यानी कि सबका विकास हो, poorest of the poor people का भी फायदा हो अगर इंडिया की जीडीपी इंक्रीज हो रही है तो, यानी गरीब से गरीब तबके का भी विकास हो, जो लोग पिछड़े हुए हैं, बैकवर्ड हैं, उनका भी विकास हो, इंक्लूसिव डेवलपमेंट। वेलफेयर करेंगे किसका, सोसाइटी का वेलफेयर करेंगे जीडीपी के कंपैरिजन में हर एक सेक्शन का, एवरी सेक्शन का। नेक्स्ट इसमें है कि चिल्ड्रन स्पेशल अटेंशन दिया जाएगा चिल्ड्रन पे, बच्चों पे, और वुमन लेड डेवलपमेंट होगा, महिलाओं के विकास पे भी ध्यान दिया जाएगा। नॉर्थ और साउथ के बीच में जो गैप है उसको ब्रिज किया जाएगा। नॉर्थ का मतलब नॉर्थ टर्म यूज करते हैं हम, नॉर्थ या ग्लोबल नॉर्थ, साउथ या ग्लोबल साउथ, ये टर्म यूज करते हैं। नॉर्थ मतलब डेवलप्ड कंट्री, विकसित देश, जैसे अमेरिका है, यूनाइटेड किंगडम है। साउथ करते हैं डेवलपिंग या पुअर कंट्री, जैसे इंडिया है, अफ्रीकन कंट्री है, उनके लिए साउथ वर्ड यूज करते हैं। तो इनके बीच में जो गैप है ना, इसको ब्रिज करने की कोशिश करेंगे, मिटाने की कोशिश करेंगे।
सबके लिए हेल्थ इंश्योर करेंगे। जो डेवलपमेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है एसडीजी, उनको हासिल करने की कोशिश करेंगे 2030 तक। इनका टारगेट है 2030 तक की अचीव करने हैं। और एक ट्रायंगुलर कॉपरेशन बनाएंगे। ट्रायंगुलर कॉपरेशन का मतलब है, ट्रायंगल ये होता है, ट्रायंगुलर कॉपरेशन का मतलब एक जगह गवर्नमेंट, एक जगह सोसाइटी, एक जगह प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, ये तीनों साथ आएंगे और ये तीनों साथ आके जो इसके गोल हैं थिंक ट्वेंटी के, इनको अचीव करने के लिए कोशिश करेंगे, ट्राई करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है world economic forum. World economic forum की अभी मीटिंग हुई, इनिशिएटिव इसकी मीटिंग होती है हर साल लगभग, इसकी मीटिंग हुई स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड के डेवोस शहर में। ये एक देखो एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनली काम करती है। इसकी मीटिंग हुई वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की समिट। तो इसमें बहुत सारे इंस्टीट्यूशन, रिसर्चर, कोई एक्सपर्ट है वो बुलाए जाते हैं, इनवाइट किए जाते हैं, इसकी मीटिंग होती है। तो ये मीटिंग हुई, इसमें कुछ जो फैसले लिए जाते हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसमें एक ये लॉन्च किया G A E A, giving to amplify earth action. ये देखो थ्री ट्रिलियन डॉलर फाइनेंस इसमें इकट्ठा किया जाएगा और ये हर साल ज़रूरत है। ये बोला कि थ्री ट्रिलियन डॉलर, इतने डॉलर हर साल ज़रूरत है अगर नेट जीरो का टारगेट अचीव करना है। नेट जीरो क्या है? जितना कार्बन उत्सर्जन हो रहा है उतना हम एटमॉस्फेयर से घटाएं, रिड्यूस भी करें, एब्जॉर्ब कर लें, चाहे ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा के, चाहे कोई टेक्नोलॉजी इंस्टॉल करके, ताकि जितना ग्रीन हाउस गैस का इमिशन हो रहा है उन्हें एटमॉस्फेयर से हटा दें। तो नेट जीरो अचीव करने के लिए 2050 तक बायोडाइवर्सिटी को रिस्टोर करने के लिए हर साल थ्री ट्रिलियन डॉलर की ज़रूरत है। इसमें कहा गया giving to amplify earth action में। और ये फंड किसके द्वारा एक्यूमुलेट किया जाएगा? पी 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 मॉडल के द्वारा। क्या है ये फोर टाइम पी का मतलब? Public private and philanthropic partnership, यानी कि गवर्नमेंट भी साथ दे, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन भी साथ दें, और कोई मान लो लोगों की भलाई के लिए दान देना चाहता है, डोनेट करना चाहता है फिलैंथ्रोपिक तरीके से, तो वो भी साथ में आए। तो ये सब तीनों मिलके साथ आएँ और फंड इकट्ठा करें ताकि कार्बन को रिड्यूस किया जा सके एनवायरनमेंट से, नेट जीरो का टारगेट अचीव किया जा सके और बायोडाइवर्सिटी को दोबारा से रिस्टोर किया जा सके। फायर एड इनिशिएटिव एक, ये जनवरी 2022 में लॉन्च किया था। इसकी क्या हाईलाइट है? देखो इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज की जाती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब है जब मशीन आदमी के दिमाग की तरह सोचना शुरू कर दे, उसी को बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसका सहायता ली जाएगी जिसकी वजह से वाइल्ड फायर का प्रेडिक्शन आसानी से बेटर तरीके से किया जा सके। वाइल्ड फायर मतलब जंगलों में जो आग लग जाती है, फॉरेस्ट जल जाते हैं, पेड़ों का नुकसान होता है, कार्बन भी रिलीज होता है, ग्रीन हाउस गैस का इमिशन होता है और एटमॉस्फेयर को नुकसान होता है। तो वाइल्ड फायर को प्रिडिक्ट करने के लिए, इसकी भविष्यवाणी करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया जाएगा ताकि ये जो वाइल्ड फायर को रिड्यूस किया जा सके। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में देखो ऐसी कंट्री, जो कंट्री यहाँ पे हैं उन्होंने यानी कि इसकी मीटिंग में हाईलाइट किया कि कंट्रीज़ हैं जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन को तवज्जो दे रही हैं, यानी कि इसका यूटिलाइजेशन कर रही हैं। इसमें कई तीन चीज़ें हैं जो हाईलाइट की फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में। फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन तो आप जानते हो क्या है? देखो आपने पढ़ा होगा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बारे में। फर्स्ट क्या है? लगभग 1750 से लेके, एग्जैक्ट तो डेट इसकी कोई मानी नहीं जाती, ईयर 1750 कहीं पे 1765, मतलब मिड एटीन सेंचुरी से स्टार्ट हुई थी first industrial revolution. Industrial revolution औद्योगिक क्रांति, यानी कि फैक्ट्रियाँ बनना शुरू हो गई थी, जो किस पे आधारित थी? कोल पे, क्योंकि स्टीम इंजन का उस टाइम पे इन्वेंशन हुआ था, स्टीम इंजन का, तो भाप से चलने वाले इंजन की वजह से फैक्ट्रियाँ लगने लगी थी और कोयले का यूज किया जाता था इसमें, तो ये coal based coal based industries बनी थी फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में। फिर सेकंड इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन लगभग उसके 100 साल बाद 1850 या 1870 के लगभग स्टार्ट हुई सेकंड इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। ये हुई गैस बेस्ड इंडस्ट्री। फिर गैस का एक्सप्लोरेशन ज़्यादा किया गया, फिर गैस के आधार पर एनर्जी की तरह गैस का यूज होने लगा, तो गैस बेस्ड इंडस्ट्री खुली। फिर थर्ड इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आ गई इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड, इलेक्ट्रॉनिक सामान ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगे। फिर ये उसके 100 साल बाद लगभग 1969 के लगभग थर्ड इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुई। इसमें क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड सामान प्रोडक्शन होने लगे ज़्यादा से ज़्यादा। फिर आई फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, इसमें भाई साहब कंप्यूटर का चलन ज़्यादा बढ़ गया, इंटरनेट का, इंटरनेट कंप्यूटर, इंटरनेट आ गया तो डिजिटल रिवॉल्यूशन भी हो गई। तो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन को डिजिटल रिवॉल्यूशन भी बोलते हैं, या internet based computer based revolution, या renewable energy based, internet and renewable energy, नवीनीकरण ऊर्जा, सोलर एनर्जी हो गई, विंड एनर्जी हो गई, इन पे ज़्यादा फोकस किया गया फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। और कब से स्टार्ट हुई? लगभग 2000 से, सन 2000 से। तो ये हो गई फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, सारी मैंने डिस्कस करा दी है। तो ये फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का यूटिलाइजेशन किया जाए और इसमें थ्री थिंग्स को हाईलाइट किया, तीन चीज़ें। पहली है कि रेजिलेंट बनो, किसके, किसके मतलब टूवर्ड्स किसके रेजिलेंट बनना है। रेजिलेंट का मतलब है फ्लेक्सिबल बनो, ग्रोथ ज़्यादा से ज़्यादा इनेबल करो, सस्टेनेबिलिटी और इंक्लूसिविटी लेके आओ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, सप्लाई चेन में। नेक्स्ट है farm speed, from speed to scale. देखो लार्ज टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी, वर्क फोर्स को एम्पावरमेंट करो, यानी कि स्किल प्रोवाइड करो वर्क फोर्स को, वर्कर को, कोलेब्रेशन इंक्रीज करो, आपस में सहयोग बढ़ाओ, कोऑपरेशन करो, सप्लाई चेन पार्टनर के साथ, इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम के साथ, पब्लिक सेक्टर स्टेक होल्डर हो, इन सब के साथ कोऑपरेशन करो। फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन क्या है हमने डिस्कस कर लिया ऊपर। तो डब्ल्यू ई एफ क्या है ये भी डिस्कस कर लिया हमने। तो World Economic Forum non governmental, international non governmental organisation है जो 1971 में बनाई थी। जर्मनी के एक इंजीनियर और इकोनॉमिस्ट अर्थशास्त्री थे जिनका नाम है क्लॉस श्वाब। इनकी प्रोनाउंसिएशन कुछ और भी हो सकती है, बस स्पेलिंग देख लो आप, नाम भी वैसे याद करने की जरूरत नहीं है। इन्होंने इसको बनाया था, इस ऑर्गेनाइजेशन को, एनजीओ को, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को 1971 में। हेडक्वार्टर देख लो कहाँ पे, स्विट्जरलैंड के जनेवा शहर में।
नेक्स्ट टॉपिक है G F A N G A N Z. ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और Mains के लिए जीएस पेपर थ्री इन्वायरमेंट के लिए। ये अभी न्यूज में इसलिए है क्योंकि ये फंड तो लॉन्च किया गया था, देखो जब कॉप ट्वेंटी सिक्स हुई थी ना उस टाइम पे। कॉप ट्वेंटी सिक्स क्या है? Conference of party, conference of party twenty six, छब्बीसवीं मीटिंग हुई थी U N F C C C की। हर साल जनरली मीटिंग होती है United Nation Framework Convention on Climate Change की। ग्रीन हाउस गैस को रिड्यूस करने के लिए ये टारगेट रखता है यूएनएफसीसी। कब आया था ये, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानना ना, लेक्चर बना हुआ एनवायरनमेंट की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो पूरा डिटेल में, 15 से 20 मिनट का लेक्चर है, इसमें मैं बताऊंगा और बड़ा लेक्चर हो जाएगा। तो इसकी मीटिंग होती है हर साल, कॉप ट्वेंटी सिक्स हुई 2021 में, वहाँ पे ये लॉन्च किया गया Glasgow Financial Alliance for Net Zero. Net zero को अचीव करने के लिए एक फाइनेंशियल अलायंस ग्रुप बनाया गया, यानी कि फंड इकट्ठा करना है। ग्लासगो नाम इसलिए दिया क्योंकि ग्लासगो यूनाइटेड किंगडम में ग्लासगो में मीटिंग हुई थी, इसलिए इसका नाम ग्लासगो पे रखा गया। 2021 में लॉन्च किया गया ये, किसने? United Nation Special Envoy on Climate Change and Finance, इसने लॉन्च किया कॉप ट्वेंटी सिक्स में। कॉप ट्वेंटी सिक्स यूएनएफसीसी का है और इसी में यूएनएफसीसी का रेस टू जीरो कैंपेन भी लॉन्च किया गया। रेस टू जीरो कैंपेन का मतलब जीरो कार्बन इमिशन हो, नेट जीरो कार्बन इमिशन, यानी कि जब जीरो का मतलब नेट जीरो का मतलब ये है कि जितना कार्बन हम इमिट करें उतना ही रिड्यूस करें। इसका मतलब कतई भी ये नहीं है कि हम बिल्कुल भी कार्बन इमिशन ना करें, फिर तो फैक्ट्री वगैरह सब बंद हो जाएंगी ना। फैक्ट्री से, व्हीकल से जो आप चलाते हो, कार, मोटरसाइकिल, इन सबसे कार्बन इमिशन होता है, कार्बन का उत्सर्जन होता है, ग्रीन हाउस गैस निकलती है, सी ओ टू, सी ओ हो गई, सी एच फोर हो गई, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब गैस निकलती हैं। तो ये रेस टू जीरो कैंपेन भी लॉन्च की गई। रेस टू जीरो कैंपेन भी क्या है हमने ये समझ लिया। यूएन बैक्ड ग्लोबल कैंपेन एक अभियान है जिसमें नॉन स्टेट एक्टर आएंगे सारे, कंपनीज हो गई या सिटीज हो गई, नॉन स्टेट एक्टर ये जिन्हें गवर्नमेंट से अलग होते हैं, जो गवर्नमेंट से अलग हैं, जैसे कंपनी हो गई, कोई city, region, financial, educational, health care institution, ये सब आएंगे और 2030 तक ग्लोबल इमिशन को रिड्यूस करने की हाफ तक, आधे तक रिड्यूस करेंगे। जो जितना भी ग्रीन हाउस गैस का इमिशन होता रहा, हो रहा है उसको आधा रिड्यूस करेंगे और आगे जीरो कार्बन जो टारगेट है उसको हासिल करेंगे। नेट जीरो की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। नेक्स्ट टॉपिक है A I A Q M S version one point zero. ये क्या है? ए आई का मतलब है artificial intelligence based, A Q का मतलब एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम का ये फर्स्ट वर्जन है, फर्स्ट फेज। किसने लॉन्च किया? मीटी। मीटी क्या है? Ministry of Electronic and Information Technology, मंत्रालय हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स का। इसके अंदर आता है एक ये एजेंसी आती है सीडेक, जो कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर वगैरह बनाती है हमारे इंडिया में, Centre for Development of Advance Computing. इसने टैक्स मिन आईएसएम धनबाद झारखंड में है ये एक ये एक एजेंसी है, ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी टाइप है, company type, technological innovation in mining exploration and mining, technology innovation in exploration of in exploration and mining. Mining में ये एक्सप्लोरेशन इनोवेशन वगैरह करती रहती है ये ऑर्गेनाइजेशन या कॉर्पोरेशन या कंपनी बोल लो, झारखंड बेस्ड। इसके साथ मिलके सी डैक ने ये लॉन्च किया है। और सी डैक किसके अंदर काम करता है? Ministry of electronic and information technology. देखो मैं क्यों बता रहा हूँ ये मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री, ऐसा क्वेश्चन आता है, पूछती है प्रीलिम्स में यूपीएससी, तो आप ये सब कुछ याद रखें, लिखें, नोट्स बना के रखें। तो सी डैक ने टेक्समिन के साथ मिलकर लॉन्च किया है ये artificial intelligence based air quality monitoring system. जैसा इसके नाम में एयर की क्वालिटी को मॉनिटर करेगा कि कहाँ पे गैसेस, ग्रीन हाउस गैस का इमिशन ज़्यादा है कम है, और एयर क्वालिटी सिर्फ ग्रीन हाउस गैस नहीं और भी कई सारी गैसेज हैं, पीएम पार्टिकल हैं, पार्टिकुलेट मैटर, उनके बेस्ड पे भी एयर की क्वालिटी देखी जाती है। पार्टिकुलेट मैटर ये समझ लो धूल के कण हैं छोटे छोटे, जैसे पीएम टेन है, पीएम टेन का मतलब इसका जो डायमीटर है, डायमीटर क्या होता है, जैसे ये बॉल है, बॉल तो नहीं, ये मान लो कोई सर्कल है, सर्कल का ये केंद्र बिंदु है, तो ये पूरा डायमीटर हो गया, आपने पढ़ा ही होगा मैथ में। तो जिस कण का टेन माइक्रोमीटर से कम होता है तो वो हो गया पी एम टेन, या टेन होता है टेन से कम, या फिर पी एम टू पॉइंट फाइव जिसका डायमीटर टू पॉइंट फाइव है तो वो हो गया P M two point five, particulate matter two point five. तो इनको ये मॉनिटर करता है कि एयर की क्वालिटी इनके बेस्ड पे क्या है। इससे पहले एक ऑलरेडी प्रोग्राम चलाया हुआ है सी डैक ने और टेक्समिन ने, जिसका नाम है national programme on electronics and ICT application in agriculture and environment. इसके अंदर ही ये air quality monitoring system launch किया सी डैक और टेक्समिन ने। इसमें क्या क्या मॉनिटर किया जाता है? इसमें P M one point zero, P M two point zero, two point five sorry, P M ten point zero, sulphur dioxide S O two, nitrogen dioxide N O two, carbon monoxide C O two, oxygen, ambient temperature, relative humidity, ये सब मॉनिटरिंग की जाती है। इनके बेस पे इन्वायरमेंट में, पर्यावरण में एयर की क्वालिटी क्या है, इसका एनालिसिस किया जाता है। ये जो वर्जन है देखो, इसकी टेक्नोलॉजी, नई टेक्नोलॉजी मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा आए एयर को मॉनिटरिंग करने के लिए, तो ये ट्रांसफ़र की गई है टेक्नोलॉजी जीएम एनवायरनमेंट लैब को, ये लैब है। और ये क्या करेगी, देखेगी सीमेंट इंडस्ट्रीज है या माइनिंग है, इनमें भी ये टेक्नोलॉजी डिप्लॉय की जाए ताकि एयर की क्वालिटी यहाँ पे मॉनिटरिंग की जाए। और भी रिलेटेड ऐसी टेक्नोलॉजी है जो ministry of electronics and information technology launch किया, जैसे बायोसेंसिंग सिस्टम के लिए टेक्नोलॉजी लॉन्च की है। ये क्या करती है बायोसेंसिंग सिस्टम टेक्नोलॉजी? ये देखो ईडीसी है ना, जो ईडीसी, ईडीसी एक केमिकल है, एंडोक्राइन डिसरप्टिव केमिकल्स, इनकी मॉनिटरिंग करती है, डिटेक्ट करती है। और ये क्या होता है एंडोक्राइन डिसरप्टिव केमिकल? देखो हमारी बॉडी में जो एंडोक्राइन सिस्टम है ना, एंडोक्राइन सिस्टम, उसको ये डिसरप्ट करते हैं, उस पर नुकसान पहुंचाते हैं। और एंडोक्राइन सिस्टम क्या होता है? Endocrine system complex network of gland and organ, हमारी बॉडी का कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है जिसमें ग्लैंड और ऑर्गन का कॉम्प्लेक्स नेटवर्क होता है। क्या काम करता है ये? हमारी बॉडी में हार्मोन, हार्मोन को कंट्रोल करता है। हमारी बॉडी में जो मेटाबॉलिज्म है उसको सहायता करता है, मेटाबॉलिज्म को, एनर्जी प्रोड्यूस करता है हमारी बॉडी में, हमारे माइंड सिस्टम को, माइंड सिस्टम है जो उसमें हेल्प करता है एंडोक्राइन सिस्टम। हमारी बॉडी में एक तरह से मेंटेनेंस का काम करता है, ये समझ लो। तो इसी को डिसरप्ट करते हैं ये केमिकल, इसलिए इन केमिकल का नाम भी है एंडोक्राइन डिसरप्टिव केमिकल्स। कौन कौन से केमिकल आते हैं इसमें? इसमें देखो नेचुरल केमिकल भी होते हैं जो रिलीज होते हैं इन्वायरमेंट में, एयर में, सॉइल में, वाटर में, या मैन्युफैक्चर भी होते हैं, मैन मेड प्रोडक्ट होते हैं कुछ, उनमें भी निकलते हैं केमिकल। कौन कौन से केमिकल हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट केमिकल हैं ये। और कई बार यूपीएससी ने देखो दो बार तो बीपीए के बारे में पूछा है। अगर आपने लास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर 10 साल के भी एनालिसिस किए होंगे तो आपको नाम याद आ रहा होगा ये बीपीए, बिस्फेनॉल ए। किस लिए यूज होता है ये? प्लास्टिक बनाने के लिए। कुछ तरह के प्लास्टिक इपॉक्सी रेजिन है, इनको बनाने के लिए यूज होता है। बस इतना ही जानना आपको किस लिए यूज होता है ये केमिकल बिस्फेनॉल ए, प्लास्टिक और इपॉक्सी रेजिन, इनमें ये पाया जाता है, याद रखना है। डाइऑक्सिन, डाइऑक्सिन क्या है? ये अवशेष पदार्थ है जो हर्बिसाइड प्रोडक्शन करते हैं इंडस्ट्रीज में, हर्बिसाइड होते हैं, जहां भी ये साइड वर्ड लग जाए मतलब मरने की, कुछ डेथ की बात हो रही है। हर्बी किस या हर्बी क्या, हर्बल को जो खरपतवार हो जाता है ना खेत वगैरह में, उसको मारने के लिए जो हर्बिसाइड यूज करते हैं, वो हर्बिसाइड इंडस्ट्रीज में जब बनाते हैं, या पेपर लीचिंग इंडस्ट्री होती है उनमें पेपर बनाते हैं, उनमें कुछ अवशेष केमिकल बचते हैं, बाई प्रोडक्ट मतलब अवशेष, वो बचते हैं डाइऑक्सिन। तो ये डाइऑक्सिन क्या है पता चल गया। नेक्स्ट एक केमिकल है, ये भी ईडीसी है, एंडोक्राइन केमिकल है, ये भी एंडोक्राइन डिसरप्टिंग केमिकल। नेक्स्ट है पर फ्लोरो एल्कलाई या poly fluoro alkali substance, PFAS बोलते हैं शॉर्टकट में। ये देखो काम में आते हैं जो नॉन स्टिक पैन होते हैं ना, ऐसे बर्तन आते हैं जिन पे खाना चिपकता नहीं है बनाने में, उन्हें बोलते हैं नॉन स्टिक पैन। या पेपर टेक्सटाइल कोटिंग, इनको बनाने में यूज होते हैं केमिकल। नेक्स्ट है पैथालेट्स। देखो ये प्लास्टिक बनाने के, प्लास्टिक को फ्लेक्सिबल बनाने के लिए यूज होता है पैथाफ्लेट्स, प्लास्टिक में डाला जाता है ताकि प्लास्टिक टूटे ना, फ्लेक्सिबल रहे थोड़ी। नेक्स्ट है फाइटोएस्ट्रोजन, ये पाए जाते हैं प्लांट्स में। प्लांट्स में जो हार्मोन होते हैं ना बहुत सारे, जैसे ह्यूमन में हार्मोन होते हैं, ऐसे प्लांट में हार्मोन होते हैं पौधे में, उनमें पाए जाते हैं। और देखो जैसे सोया मिल्क भी बनाया जाता है, सोया मिल्क में पाए जाते हैं, टोफू में। सोया मिल्क आपने देखा ही होगा, नहीं देखा तो अमूल का आता है भाई साहब, जैसे अमूल का दूध आता है ऐसे अमूल का सोया मिल्क, डेयरी पे जाना पूछना अमूल का सोया मिल्क दे दो, पता चल जाएगा। उनमें भी ये पाए जाते हैं फाइटो एस्ट्रोजन। नेक्स्ट है ट्राइक्लोसन। ट्राइक्लोसन के बारे में भी क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है लास्ट ईयर, ये आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा तो, है कि है कि नहीं। तो ये कहाँ यूज होता है? पर्सनल केयर प्रोडक्ट में यूज होता है, जैसे बाथरूम वगैरह के, सोप वगैरह हो गए, साबुन वगैरह, एंटी माइक्रो एंटी माइक्रोबियल प्रोडक्ट होते गए, इनमें यूज यूज होता है ट्राइक्लोसन। एंडोसल्फान क्या है? एंडोसल्फान देखो एक इंटेक्सीसाइड इंटेक्सीसाइड इंसेक्टिसाइड है। इंसेक्टिसाइड का मतलब इंसेक्ट को मारने के लिए। साइड वर्ड आ रहा है, डेथ हो रही है किसी की, किसकी, जो आगे इंसेक्ट, यानी कि कीटनाशक दवाइयाँ होती हैं एंडोसल्फान, इनमें यूज होता है। इनकी वजह से हेल्थ हैजार्ड हो जाता है। केरल में भी देखने को मिला बहुत सारा हेल्थ हैजार्ड, लोगों की हेल्थ को नुकसान हुआ। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है mercury become super conductor. Mercury जानते हो क्या है? इकलौती अलोन मेटल है। आप सबको पता है जो मेटल नॉन मेटल क्या होती हैं। अर्थ पे कुछ एलिमेंट पाए जाते हैं जिनको साइंटिस्ट ने एक कैटेगरी में बांटा गया है। नॉन मेटल मतलब अधातु, मेटल मतलब धातु। तो ये एक मेटल है और इकलौती मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है, मतलब तरल पदार्थ में। बाकी की सब किसमें पाई जाती है? कठोर अवस्था में, सॉलिड। जैसे आयरन लोहा कठोर है, मेटल है। गोल्ड लोहा की तरह कठोर है, सिल्वर चांदी, एल्यूमिनियम कठोर है, मेटल है। तो ये मरकरी सिर्फ इकलौती ऐसी है जो लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है। और काफ़ी साल लग गए साइंटिस्ट को जब ये पाई गई कि ये देखने में कि मेटल भी, ये जो मरकरी मेटल है, मरकरी, इसकी, इसमें भी क्या है, ये सुपर कंडक्टर की तरह काम करती है। काफ़ी साल लग गए जब मरकरी को ढूंढा, उससे लगभग 111 साल लग गए ये बताने में कि मरकरी भी सुपर कंडक्टर की तरह काम करती है। सुपर कंडक्टर क्या होते हैं जानेंगे इसके बारे में पूरा डिटेल से। 1911 में कुछ साइंटिस्ट थे और एक मेनली थे डच फिजिसिस्ट, डच के ये थे एक साइंटिस्ट जिनका नाम है एच के ओन्स, हीक कैमरलिंग होन्स। इन्होंने ढूंढा कि मरकरी सुपर कंडक्टी सुपर कंडक्टर की तरह भी काम करती है। मरकरी देखा होगा आपने, देखो पहले थर्मामीटर आते थे ना, आजकल तो डिजिटल थर्मामीटर आते हैं। जब बुखार हो जाता है तो जीभ के नीचे थर्मामीटर लगाते हैं टेम्परेचर नापने के लिए कि बॉडी का टेम्परेचर क्या है, बुखार है नहीं है। इससे पहले मरकरी बेस्ड आते थे, वो अब भी आते हैं मरकरी बेस्ड, उनमें मरकरी लिक्विड भरा होता था, उन्हें लगाते थे जीभ के नीचे या फिर आर्म पिट में, बगल में, उनसे पता लगता था कि बुखार है नहीं है। उसमें आर्म जो मरकरी है वो उसका लेवल बढ़ जाता था, टेम्परेचर पता लग जाता था बॉडी का कितना है। तो ये सुपर कंडक्टर की तरह भी काम करता है। 1911 में ये फिजिसिस्ट ने डिस्कवर किया। कब करता है? जब ये सॉलिड मरकरी में हो जाता है। सॉलिड कब होता है? इसको फ्रीज करते हैं, जमाते हैं एक टेम्परेचर पे, माइनस में चला जाता है टेम्परेचर, उस पर ये जमने लगता है और फिर इसकी स्टेट लिक्विड से सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है और फिर सुपर कंडक्टर की तरह काम करता है ये। और इसमें देखो कुछ बीसीएस थ्योरी दी गई थी। बीसीएस थ्योरी नाम रखा गया साइंटिस्ट के नाम पे। तीन साइंटिस्ट हैं, बार्डिन, कूपर, श्रीफर, इनके नाम पे ये थ्योरी रखी गई। इन्होंने एक्सप्लेन किया कि मरकरी सुपर कंडक्टिविटी कैसे एक्सप्लेन करती है। तो मरकरी क्या है इसके बारे में जानते हैं, फिर सुपर कंडक्टर के बारे में जानेंगे। सुपर कंडक्टर क्या है?
मरकरी जैसा हमने ऊपर डिस्कस किया, नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है, एयर में भी ये मिलता है, वाटर में, सॉइल में पाया जाता है। और कैसे निकलता है ये? जब वेदरिंग होती है रॉक्स की, चट्टानें टूटती हैं उनसे निकलता है। वॉल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी जब इरप्ट होता है उससे, जियोथर्मल एक्टिविटीज होती हैं, फॉरेस्ट फायर, जंगलों में आग लग जाती है तब भी ये निकलता है। केवल इकलौती मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है, तरल पदार्थ में। सुपर कंडक्टिविटी क्या होती है पहले जानते हैं। सुपर कंडक्टर, कंडक्टर तो जानते हो आप क्या होता है कंडक्टर। कंडक्टर मतलब सुचालक, जिसमें से बिजली पास हो सकती है, जैसे आयरन हो गया, सिल्वर हो गया, चांदी, इनमें से बिजली पास हो सकती है। और बैड कंडक्टर क्या होते हैं? वो होते हैं जिनमें से बिजली पास नहीं होती है, जैसे आपके क्या हो गए, उन्हें इंसुलेटर भी बोलते हैं, इंसुलेटर या बैड कंडक्टर। इंसुलेटर मतलब जैसे प्लास्टिक, लकड़ी हो गई, सूखी लकड़ी, ड्राई वुड की बात कर रहे हैं हम, गीली हो जाएगी लकड़ी तो उसमें से करंट पास हो जाता है, तो वो हो गए इंसुलेटर। यानी कि अगर गीली लकड़ी से आप बिजली की तार में लगाओगे उसे और एक तरफ हाथ से पकड़ा हुआ है तो आपको करंट लग जाएगा और बिजली पकड़ लेगी, डेथ भी हो सकती है। एक्सपेरिमेंट करना मत। सुपर कंडक्टर क्या होते हैं फिर? सुपर कंडक्टर ये होते हैं, देखो जो कंडक्टर होते हैं कुछ इनमें रेजिस्टेंस होता है, रुकावट, ये करंट को जाने से रोकते हैं। लेकिन सुपर कंडक्टर ऐसे होते हैं, ये इसमें कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता, आसानी से करंट पास हो जाता है, उन्हें बोलते हैं सुपर कंडक्टर। यानी कि ऐसे कंडक्टर, ऐसे मटेरियल जो कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को विद नो रेजिस्टेंस, कोई भी रुकावट नहीं होती और इलेक्ट्रिसिटी आसानी से पास हो जाती है। जैसे कॉपर, स्टील में ये कंडक्टर होते हैं, इनमें थोड़ा रेजिस्टेंस होता है, लेकिन सुपर कंडक्टर क्या काम करते हैं, इनमें से आसानी से करंट पास हो सकता, हो सकता है और एनर्जी का लॉस नहीं होता, ऊर्जा का नुकसान नहीं होता। तो जो ये प्रॉपर्टी, विशेषता, ये प्रॉपर्टी दर्शाते हैं उन्हीं मटेरियल को बोलते हैं सुपर कंडक्टर। और ये प्रोसेस है जो प्रोसेस है जो सारा, इसको बोलते हैं सुपर कंडक्टिविटी, यानी कि इनमें से विदाउट रेजिस्टेंस करंट पास हो रहा है। इसके एडवांटेज क्या होते हैं? एडवांटेज ये होते हैं, एनर्जी का लॉस नहीं होता, हाई हाई स्पीड में ऑपरेशन हो सकता है, हाई सेंसिटिविटी ये परफॉर्म करते हैं। कहाँ कहाँ पे इनका यूज होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है साइंस एंड टेक के टॉपिक में। एमआरआई मशीन्स में यूज होता है, एमआरआई यूज होता है दिमाग के स्कैनिंग करने के लिए, पार्टिकल एक्सीलरेटर में होता है, पावर यूटिलिटी में होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनीज में होता है इस सुपर कंडक्टर का यूज, मिलिट्री ऑपरेशन में या मिलिट्री के जो इक्विपमेंट होते हैं उनमें, ट्रांसपोर्टेशन में यूज होता है। एक है मैसनर इफेक्ट, ये क्या है इसे भी जान लो। मैसनर इफेक्ट ये है, देखो कोई मटेरियल ऐसा है, अभी ये सुपर कंडक्टर नहीं है, लेकिन अगर इसे सुपर कंडक्टर में इसे ट्रांजिशन कर दिया जाए, यानी कि पहले मटेरियल ऐसा था नॉर्मल, लेकिन ऐसी ट्रांजिशन फॉर्म के इसे सुपर कंडक्टर में ट्रांसफर कर दे, तो ये जो इफेक्ट होता है ये क्या करता है, जो इसमें मैग्नेटिक फील्ड होती है, मैग्नेटिक फील्ड को ये एक्सक्लूड कर देता है, यानी कि मटेरियल ट्रांजिशन हो जाता है सुपर कंडक्टर में और मैग्नेटिक फील्ड को एक्सक्लूड कर देता है। इसी इफेक्ट को, प्रभाव को बोलते हैं मैसनर इफेक्ट। समझ गए।
एक चीज़ और बता देता हूँ, बुलेट ट्रेन के बारे में आपने सुना ही होगा। बुलेट ट्रेन हमारे इंडिया में भी बनाई जा रही है। बुलेट ट्रेन जो प्रिंसिपल पे काम करती है ना, उसे बोलते हैं magnetic levitation. Magnetic levitation, magnet चुंबक कोई बोलते हैं, आपको पता ही होगा, चुंबक सबने देखी होगी बचपन में, बहुत सारे गेम खेले होंगे। मैग्नेटिक लेविटेशन प्रिंसिपल पे काम करती है बुलेट ट्रेन। कैसे? देखो ये पटरी है ना, जो जो नॉर्मल ट्रेन है वो पटरी पे टच होके चलती है, लेकिन जो बुलेट ट्रेन है उनकी स्पीड होती है 500 किलोमीटर, 300 किलोमीटर प्रति घंटा, एक घंटे में 300 किलोमीटर, 500 किलोमीटर प्रति घंटा चल लेती है। तो ये स्पीड इतनी तेज कब बनती है? ये ना पटरी पे टच होकर नहीं चलती, थोड़ा उठ के चलती हैं, पटरी से एक इंच दो इंच ऊपर चलती हैं, हवा में चलती हैं। कैसे चलती हैं? उसी प्रिंसिपल को बोलते हैं मैग्नेटिक लेविटेशन। कैसे काम करता है ये? देखो कोई भी चीज़ है अर्थ पे, अर्थ उसे अपनी तरफ खींच रही है, क्या फोर्स लग रही है? Gravitational force, gravity. इस ग्रेविटी को पार करने के लिए, इस ग्रेविटेशनल फोर्स से अगर कोई फोर्स ज़्यादा लग जाए तो वो हवा में तैरती रहेगी। तो यही फोर्स लगती है इसमें, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है पटरियों पे, और मैग्नेटिक फील्ड क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स से ज़्यादा हो जाती है और ट्रेन को उठा देती है हवा में, एक दो इंच हवा में जब उठ जाती है तो फ्रिक्शन कम हो जाता है। फ्रिक्शन का मतलब घर्षण। जैसे मान लो कोई सड़क पे चलते हो आप, कोई चीज़ बॉल है, बॉल को सड़क पे फेंकोगे तो थोड़ा हो सकता है धीरे जाए या तेज जाए। अगर उसे ही रेत मिट्टी में फेंकोगे बॉल को तो ये रुढ़कती हुई जाएगी, थोड़ा धीरे जाएगी, जितना सड़क पे जाती है उससे कम। अगर ऐसे सरफेस पे मार्बल पे फेंको, बहुत ज़्यादा चिकना है, फ्रिक्शन नहीं है, तो उस पर हो सकता है बॉल और तेज़ी से जाए, है क्या नहीं? यानी कि जितना फ्रिक्शन कम है उतनी तेज़ी से कोई चीज़ भागती है। तो जब इस पर टच ही नहीं होगी पटरी पे ट्रेन, तो फ्रिक्शन होगा ही नहीं। फ्रिक्शन नहीं होगा तो कितनी स्पीड बढ़ा लो इसकी। अभी तक तो इतना हो पाया है पाँच सौ साढ़े पाँच सौ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड तक बुलेट ट्रेन चल रही है जापान में, चाइना में। तो इसी प्रिंसिपल पे काम करती हैं। आपको समझ आ गया होगा मोटा मोटा सा। अगर मान लो इंटरव्यू में पूछा जाए आपसे, जो इंटरव्यू दे रहे हैं उनको तो पता ही होता है, ये काम आ सकता है इंटरव्यू में भी। साइबोर्ग एक नेक्स्ट टर्म है, नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब टॉपिक है। साइबोर्ग क्या है? ये टर्म है एक जो यूज की जाती है ऐसे मशीन के लिए जो पार्टली आधा ह्यूमन हो आधी मशीन हो। अभी तक तो देखो ऐसी मशीन बनी नहीं है जो ह्यूमन और मशीन दोनों का काम करे, यानी कि दिखने में मशीन हो लेकिन उसकी शेप ह्यूमन की तरह है, जैसे रोबोट टाइप होते हैं, और ह्यूमन की तरह सोचे समझे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड पे, यानी कि mixture of human and machine, उसके उसको बोलते हैं साइबोर्ग। तो हो सकता है यूपीएससी में पूछा जा सके। यही टॉपिक थे आज के, बहुत लंबा लेक्चर हो गया।